Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZTAK की स्पेशल रिपोर्ट। मैं हूं रजत देवगन। आज बात करेंगे एक ऐसी कंपनी की जिससे उम्मीदें तो बहुत थी लेकिन निवेशकों को बहुत घाटा उठाना पड़ा है अब तक। जी हां, हम बात कर रहे हैं देश की सबसे बड़ी Insurance कंपनी की, LIC की। आप देख रहे हैं BIZTAK पे हमारी स्पेशल रिपोर्ट, लेकिन एक और ऑफर के बारे में आपको बता दें और वो है 5paisa का स्पेशल ऑफर। डाउनलोड कीजिए 5paisa app जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। टाइप कीजिए coupon code LT150 और आपको मिलेंगे एक्साइटिंग ऑफर्स। 5paisa के जरिए आप किसी भी इक्विटीज, Mutual Funds, आईपीओज में इन्वेस्ट कर सकते हैं और वो भी 0% ब्रोकरेज और फ्लैट ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर पर। तो देर मत कीजिए, डाउनलोड कीजिए 5paisa app जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अब तो सबको पता है निवेश हुआ आसान और लाभदायक। Happy trading and investing. Share price पे वन वे ट्रैक पे बिकवाली हुई है। लिस्टिंग से अब तक लगभग 30% का गोता लगा चुका है ये शेयर अपने इशू प्राइस से। आखिर क्यों इतनी बिकवाली देखने को मिल रही है, ब्रोकिंग हाउसेस क्या कहते हैं, बाजार के बड़े जानकारों का क्या कहना है, ये सब बताएंगे आपको इस रिपोर्ट में। लेकिन सबसे पहले आप डैमेज देखिए। जब आईपीओ आया था तो देश का सबसे बड़ा आईपीओ था। इशू प्राइस जो रखा गया था वो था नाइन फोर्टी नाइन रुपीज़ प्रति शेयर, लेकिन पॉलिसी धारकों और रिटेल कर्मचारियों को डिस्काउंट भी दिया गया था। पॉलिसी धारकों को एट एटी नाइन रुपीज़ प्रति शेयर पर शेयर अलॉट हुए। रिटेल और कर्मचारियों को ये जो प्राइस रखा गया ये था नाइन जीरो टू, नौ सौ दो रुपये प्रति शेयर का। आज भाव जो चल रहा है LIC का NSE पे वो है सिक्स सिक्सटी सेवन, यानी कि अगर गिरावट देखोगे इशू प्राइस से लेकर अब तक तो लगभग 29.7% की गिरावट हो चुकी है। लगभग 30% का डेंट लग चुका है हायर लेवल से। ये प्रॉब्लम है। अच्छा, आप कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपको बताते हैं। जब LIC का आईपीओ आया था नाइन फोर्टी नाइन रुपीस प्रति शेयर का इशू प्राइस रखा गया था, तो उसके हिसाब से मार्केट कैप बैठती थी 6 लाख करोड़ रुपए। लेकिन ये लिस्टिंग वाले दिन भी नहीं संभल पा रहा था शेयर, लगातार बिकवाली ही आती देखी। आज के हिसाब से जो मार्केट कैप बनती है वो है 4.22 लाख करोड़ रुपीस। जी हाँ, 30% डेंट ऑलरेडी पड़ चुका है, मार्केट कैप 30% इरोड हो चुकी है। लेकिन अब भी एट 4.22 लाख करोड़ रुपीस इसकी मार्केट कैप जो है वो SBI, HDFC जैसी दिग्गज कंपनियों से ज़्यादा है। इनफैक्ट जो स्टॉक एक्सचेंजेस पे लिस्टेड कंपनी है सातवें नंबर पे आता है मार्केट कैप के लिहाज से LIC। इतनी बड़ी कंपनी है अभी भी। और ये जो मार्केट कैप इरोड हुई है 1.78 लाख करोड़ रुपीस का इरोजन मार्केट कैप में देखने को मिला है, यानी कि 1.78 लाख करोड़ मार्केट कैप साफ हो चुकी है। और ये बता दें आपको कि बड़ी बड़ी निफ्टी कंपनियों की मार्केट कैप इतनी नहीं है। इनफैक्ट निफ्टी 50 कंपनियों में से 29 कंपनियां ऐसी हैं जिनकी मार्केट कैप 1.78 लाख करोड़ रुपए से कम है। इतना भारी भरकम नुकसान जो है वो निवेशकों को उठाना पड़ा है। अच्छा, अब LIC के शेयर में इतनी बिकवाली क्यों देखने को मिल रही है ये भी जानना जरूरी है। तो कुछ प्रमुख कारण है। सबसे पहले तो लिस्टिंग ही खराब हुई थी, तो सेंटीमेंट वहीं से ही डैमेज होना शुरू हो गया था। और जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने अपने शेयर्स ऑफलोड किए, इक्विटी बहुत भारी है LIC की, तो डैमेज तो वहीं से बन गया। ऊपर से आपको पता ही है कि बाजार का मूड माहौल आजकल ठीक है नहीं, बाजार में बहुत सारे शेयर्स की पिटाई हो रही है, तो LIC कैसे पीछे रह जाएगा, LIC पे भी दबाव बनता हुआ नजर आया। LIC में एक कंसर्न ये भी है कि LIC का मार्केट एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, इन्होंने कई कंपनियों में इन्वेस्ट कर रखा है और अब जब सब शेयर्स ही टूट रहे हैं तो वो जो LIC का पोर्टफोलियो है भारतीय बाजार में उसको लेकर भी चिंता हो गई है।
एंकर लॉक इन जो एक अवधि होती है जिसमें बड़े इंस्टीट्यूशंस को जब आईपीओ में शेयर जारी होते हैं तो एक अवधि के दौरान वो बेच नहीं सकते, लेकिन हाल फिलहाल में एंकर लॉक इन पीरियड खत्म हुआ और उसके बाद भी हमने देखा कि एकदम से शेयर में पिटाई होनी शुरू हो गई, यानी कि एंकर बड़े इन्वेस्टर्स की ओर से भी कुछ शेयर्स बेचे गए। एफ आई ट्वेंटी टू के लिए LIC ने जो डिविडेंड दिया वो था डेढ़ रुपये प्रति शेयर का। उम्मीद तो इससे बहुत ज़्यादा लोगों ने लगा ली थी कि अगर लिस्टिंग अच्छी नहीं हुई तो हो सकता है कि कंपनी बेहतर डिविडेंड दे दे, लेकिन बिल्कुल वैसा हुआ नहीं। बहुत ज़्यादा इक्विटी है, इतना बड़े डिविडेंड की उम्मीद करनी नहीं चाहिए थी और मात्र डेढ़ रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड दिया। सेंटिमेंट वहाँ से भी बिगड़ा। कंपटीशन एक बहुत बड़ा कंसर्न एरिया है LIC का। वैसे ही जो मार्केट शेयर्स है निजी कंपनियों के मुकाबले वो कम होता चला जा रहा है, घटता चला जा रहा है। बहुत स्टिफ कंपटीशन हो गया है इस इंडस्ट्री में अब, और घटता घटता मार्केट शेयर एक कंसर्न है। ऊपर से इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो लो मार्जिन प्रोडक्ट्स हैं, तो उसको लेकर भी कहीं ना कहीं तनाव बना हुआ है। लेकिन अब आगे क्या होगा, ब्रोकिंग हाउसेस की कमेंट्री क्या है इन स्तरों पर, तो वो भी चौंकाने वाली है। सबसे पहले तो आपको बैंक ऑफ अमेरिका सिक्योरिटीज का LIC पे जो व्यू है वो बताते हैं। उन्होंने आउट परफॉर्म रेटिंग रखी है और लक्ष्य दे रहे हैं 930 का। जी हाँ, 930, ये अपने इशू प्राइस से नीचे का टारगेट है। 949 तो इशू प्राइस ही था। बैंक ऑफ अमेरिका सिक्योरिटीज कह रहा है कि भारतीय Insurance बाजार में ग्रोथ की संभावना ज़्यादा है। अन्य Insurance कंपनियों के मुकाबले जो LIC की वैल्यूएशन है वो सैंतालीस से सत्तर परसेंट सस्ती है, लेकिन एक रिस्क भी गिनवाया गया है। वो ये कह रहे हैं कि शेयर बाजार में जो गिरावट आई है उसका असर इनके इक्विटी पोर्टफोलियो पे पड़ेगा और कम मार्जिन वाले प्रोडक्ट्स हैं उसको लेकर कहीं ना कहीं चिंता है। जेपी मॉर्गन की जो LIC पर रिपोर्ट आई उसमें उन्होंने ओवरवेट रेटिंग दी और लक्ष्य दे रहे हैं 840 में। फिर बता रहा हूँ 840 की फेयर वैल्यू समझ रहे हैं लॉन्ग टर्म में, और वो, वो भी इशू प्राइस से बहुत कम है। इशू प्राइस था 949 का। वो कह रहे हैं जेपी मॉर्गन कि नई पॉलिसी का जो नई पॉलिसीज का जो बिजनेस है वो कुल पोर्टफोलियो में एक परसेंट हिस्सा कंट्रीब्यूट करता है, यानी कि इनकी जो निन्यानवे परसेंट Insurance कारोबार से जो आय होती है वो रिन्यूअल प्रीमियम के जरिए होती है। वैल्यूएशंस को लेकर कोई टेंशन नहीं है। 0.75 गुना प्राइस टू एम्बेडेड वैल्यू बहुत ही कम है अपनी कैटेगरी में, अपनी इंडस्ट्री में। लेकिन रिस्क वो ये कह रहे हैं कि सरकार कहीं और हिस्सा ना घटा दे, लेकिन सरकार ने पहले ही बोला था आईपीओ के टाइम पे, तो इस फिस्कल में तो ये संभावना नहीं है कि वो हिस्सा और घटाएंगे। तो जेपी मॉर्गन का टारगेट हो गया 840 का। लेकिन एक हैरान करने वाली रिपोर्ट आज आ गई, गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट आई LIC के ऊपर, और उन्होंने जो टारगेट दिया है वो दिया है 700 का। न्यूट्रल रेटिंग के साथ कवरेज शुरू की है, कवरेज इनिशिएट की है, लेकिन टारगेट है 700, मात्र 700 रुपए का, मौजूदा भाव से मात्र 5% अपसाइड का टारगेट। तो ये जो अलग-अलग ब्रोकिंग हाउसेस के अलग-अलग व्यूज आ रहे हैं ये और तनाव पैदा कर रहे हैं और इनडिसीजन इसी के चलते निवेशकों के मन में है कि क्या ये शेयर और टूटेगा। इसी गुत्थी को सुलझाने के लिए हमने अविनाश गोरक्षकर जी से बात की। आइए सुनते हैं उनका क्या कहना है। लेकिन मैं फिर बता दूं, किसी भी निवेश से पहले अपने वित्त सलाहकार की राय जरूर ले लें। हम ये नहीं कह रहे हैं कि बाजार में LIC का शेयर टूट रहा है या फिर ये और टूटेगा या फिर यहाँ से चढ़ेगा।
हमने सिर्फ आपके सामने एक रिपोर्ट रखी है, एक पक्ष रखा है। अब जो डिसीजन लेना है वो आपका होगा और वित्त सलाहकार की राय ज़रूर ले लें। लेकिन आइए सुनते हैं अविनाश गोरक्षकर जी का इस LIC के स्टॉक के ऊपर क्या कहना है।
और मुद्दा ये है कि बहुत ही मिक्स्ड कमेंट्री आ रही है। देखिए, निवेशक तो फंसे हैं, ये तो बात अब पक्की है, क्योंकि ऊपरी स्तरों से कोई स्टॉक अगर 30-31% हल्का हो जाए तो ये बहुत मायने रखता है, और उसका मार्केट कैप इतना ज्यादा हो वो वाला स्टॉक। LIC, गोल्डमैन सैक्स बोल रहे हैं न्यूट्रल रेटिंग इनिशिएट की है उन्होंने स्टॉक के ऊपर, लक्ष्य मात्र 700, मौजूदा स्तरों से 5% का maximum upside. Bank of America securities बोल रहा है आउट परफॉर्म रेटिंग लेकर चल रहे हैं, लक्ष्य ले रहे हैं 930 का, बोल रहे हैं कि देश में बहुत पकड़ मजबूत की है, बड़ी बड़ी बातें उन्होंने रिपोर्ट में लिख दी, लेकिन स्टॉक नहीं चल रहा है। और जो भी आप ब्रोकिंग हाउसेज जो टारगेट्स दे रहे हैं ना, वो नौ सौ, नाइन फोर्टी नाइन के लेवल से नीचे के दे रहे हैं, जिस लेवल पे ये शेयर इशू हुए हैं इंस्टीट्यूशंस को। ये ऐसा अचानक क्या हो गया LIC पे सर?
नहीं, मुझे लग रहा है कि देखिए रजत, पहली बात तो जैसे हमने पहले भी आपके शो पे कहा है कि LIC को जब तक वो अच्छा डेटा यू नो प्रेजेंट नहीं करता, मेरे ख्याल से फाइनेंशियल डेटा, तब तक मार्केट्स थोड़ी बहुत अनसर्टन फेज में रहेंगी। uh, मेरे ख्याल से LIC के मैनेजमेंट ने मीडिया पे आके ये भी कहा है कि वो इस बात की uh, खबर रखते हैं कि वैल्यूएशंस बहुत नीचे आए हैं, आईपीओ के प्राइस से नीचे गए हैं। अगर हम पहला क्वार्टर का परफॉर्मेंस देखते हैं और होपफुली यहाँ पे अगर कोई अच्छी खबर आती है, स्पेशली डिसबर्समेंट्स के ऊपर, मार्केट शेयर के ऊपर, प्रीमियम्स के ऊपर, तो डेफिनेटली मार्केट्स उसको नजरअंदाज नहीं करेगा। uh, मेरे ख्याल से इतना नीचे आने के बाद मुझे लग रहा है कि डाउनसाइड तो काफी प्रोटेक्टेड है और ऊपरी लेवल पे मुझे लग रहा है कि देखिए एफ आई रिपोर्ट्स तो आते रहेंगी, लेकिन जो अगले डेढ़ दो साल का टाइम फ्रेम कोई रखने वाला इन्वेस्टर है तो उसको बहुत ही सस्ते वैल्यूएशन पे एक मार्केट लीडर मिल रहा है। हालांकि देखिए प्रीमियम्स थोड़े से प्राइवेट सेक्टर की कंपनी से LIC के कम है, उसलिए इनके मार्जिन भी कम है, मार्केट शेयर भी थोड़ा घट रहा है, लेकिन इनको मार्केट से हम कंप्लीटली इग्नोर भी नहीं कर सकते। और अगर होपफुली नंबर्स आने वाले एक दो क्वार्टर्स में अच्छे आते हैं तो ये लेवल से मुझे लग रहा है कि वापस 25-30% अपसाइड आना कोई मुश्किल बात नहीं रहेगी। नॉर्मली एक इन्वेस्टमेंट में कहावत है कि जिस चीज से हमको बिल्कुल एक्सपेक्टेशन नहीं होती वहीं से सबसे ज्यादा पैसा बनता है। तो मुझे लग रहा है कि इसको कंप्लीटली इग्नोर नहीं करिए, अगर है तो होल्ड करिए और अगर आपके पास थोड़ी हिम्मत है तो थोड़ा सा इस लेवल पे भी आप खरीद सकते हैं, क्योंकि देखिए LIC को आप Insurance मार्केट से इग्नोर नहीं कर सकते और अगर ये चला तो साढ़े नौ सौ हजार रुपए भी दिखा सकते हैं।
हमने इस रिपोर्ट के माध्यम से आपको बताने की कोशिश की है कि LIC का स्टॉक परफॉर्मेंस अभी कैसा चल रहा है और अलग ब्रोकिंग हाउसेस की कमेंट्री कैसी है। किसी भी निवेश से पहले अपने वित्त सलाहकार की राय जरूर ले लें। हमने प्रॉफिट मार्ट सिक्योरिटीज के डायरेक्टर रिसर्च अविनाश गोरक्षकर जी से भी बात की। आइए सुनते हैं उनका इस मुद्दे पे क्या कहना है।